इस बार एक और सरप्राइजिंग फैक्ट था और वो है टिप नंबर फाइव। मैंने आप लोगों को दोस्तों ये चीज बताई है हमेशा कि JEE Main का जो क्वेश्चन पेपर होता है ना, वो इस तरीके से आता है कि भाई क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर टू, हर एक टॉपिक को बेसिकली वो लोग कवर करते हैं। इस बार कुछ अटेम्प्ट्स के अंदर ऐसा नहीं हुआ। कुछ अटेम्प्ट्स के अंदर पूरा का पूरा, जैसे मैं बात करूं स्टैटिस्टिक्स, वो नदारत था, सेट्स कुछ में था कुछ में नहीं था, JEE Main टॉपिक्स के अंदर काफी इरेगुलरिटी थी, मैथमेटिकल रीजनिंग का क्वेश्चन हर एक पेपर में आया। इसका मतलब यह है कि जो टोटल मिला के जो JEE Main एक्सक्लूसिव टॉपिक्स होते हैं ना, उसमें से दो क्वेश्चन आ रहे हैं, और अगर आप लोगों ने JEE Main टॉपिक्स प्रिपेयर नहीं किए हैं तो आप लोगों के लिए इसेंशियली पेपर 28 क्वेश्चन का रह जाएगा, 28 में से 25 आप लोगों को करने पड़ेंगे। बट अगर वो क्वेश्चंस एमसीक्यू में आए तो आप लोगों को कंपलसरीली उनको अटेम्प्ट करना पड़ेगा। सो, मेरा जो यहां पे एक टिप है वो ये है कि JEE Main टॉपिक्स को आप लोग इग्नोर ना करें, दो क्वेश्चन पक्का आएंगे। तो JEE Main के और एक और चीज जो इंपॉर्टेंट है ना, जो टफ क्वेश्चंस आए ना इस बार, इस बार थोड़ी डिफिकल्टी और लेंथीनेस जो बढ़ी वो JEE Main टॉपिक्स में नहीं है। इसका मतलब JEE Main टॉपिक्स एक्चुअली आपके फ्रेंड्स बन सकते हैं।